Hi guys, welcome to Drugs_Medicine Study YouTube channel. आज हम बात करेंगे Burnol cream के बारे में। दोस्तों, Burnol cream के बारे में जानकारी। इसका उपयोग मामूली सतही जलन के कारण होने वाले संक्रमण के इलाज और रोकथाम के लिए किया जाता है। यह जलने की चोट में तत्काल राहत प्रदान करता है, क्योंकि यह प्रथम डिग्री जलने के लिए एक प्रभावी प्राथमिक उपचार विकल्प के रूप में कार्य करता है। गर्म वस्तुओं या तरल पदार्थों के संपर्क में आने, भाप या सूरज के संपर्क में आने से होने वाली कोई भी जलन हल्की जलन का कारण बनती है, जिसे फर्स्ट डिग्री बर्न के रूप में जाना जाता है। इस प्रकार के जलने में केवल त्वचा की बाहरी परत प्रभावित होती है, जिससे हल्का दर्द, लालिमा और सूजन हो जाती है। क्रीम त्वचा के संक्रमण के जोखिम को कम करने में भी मदद करती है और त्वरित उपचार को बढ़ावा देती है। इसमें सक्रिय तत्व के रूप में एमिक्राइन एच सी एल और सेट्रीमाइड होते हैं, जिन्हें रोगाणुरोधी और एंटीसेप्टिक गुणों के लिए जाना जाता है। एमिन एमिनाक्रिन एच सी एल एक रोगाणुरोधी एजेंट के रूप में काम करता है, जिसे शीर्ष पर लागू किया जाता है। यह जलने के उपचार के दौरान संक्रमण की रोकथाम और उपचार में मदद करता है। सेट्रीमाइड बैक्टीरिया पर जीवाणुरोधी क्रिया करने के लिए जाना जाता है। इसमें ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव सूक्ष्म जीवों के खिलाफ बैक्टीरिया की प्रभावकारिता है। यह कारण है कि मामूली कटौती और घर्षण के मामले में इसे एंटीसेप्टिक एजेंट के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। त्वचा के तीन इंच से कम व्यास को कवर करने वाली पहली और दूसरी डिग्री की जलन को घर पर ही प्रबंधित किया जा सकता है। हालांकि गंभीर रूप से जलने की चोट के मामले में आपको अस्पताल जाने की आवश्यकता हो सकती है। यह क्रीम सुरक्षित मानी जाती है और इसे कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। हालांकि अगर आपको इसके किसी भी अवयव से एलर्जी है तो इसका इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श करना बुद्धिमानी है। किसी भी अवांछित उपयोग को रोकने के लिए इसे बच्चों से दूर रखें। प्रभावी परिणामों के लिए नियमित रूप से इस क्रीम का प्रयोग करें। मुख्य सामग्री इसमें और क्या-क्या होता है दोस्तों, इसमें एमिनाक्रिन H C L zero point one gram और cetrimide I P point five gram. Burnol cream के मुख्य लाभ क्या-क्या हैं दोस्तों? फर्स्ट डिग्री बर्न मामूली सतही जलन का इलाज करने में मदद करता है। शक्तिशाली रोगाणुरोधी क्रिया करता है। जलने के उपचार के दौरान संक्रमण के जोखिम को रोकता है। कटने और घावों में संक्रमण को रोकता है। शीर्ष पर लागू होने पर राहत प्रदान करने में मदद करता है। उपयोग में आसानी, क्योंकि इसे त्वचा के प्रभावित क्षेत्र पर आसानी से लगाया जा सकता है। ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव सूक्ष्मों सूक्ष्म जीवों के खिलाफ बैक्टीरियल प्रभावकारिता है। मामूली कट और घर्षण में एंटीसेप्टिक के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। इस्तेमाल के निर्देश दोस्तों, सबसे पहले चोटिल त्वचा को ठंडे पानी से धो लें और थपाथप सुखा लें। यदि संभव हो तो फिर इस मरहम को सीधे स्वच्छ परिस्थितियों में लगाएं। आप प्रभावित हिस्से पर क्रीम लगाते समय बांझ ड्रेसिंग पर भी धब्बा लगा सकते हैं। क्रीम लगाने के बाद इसे पट्टी से ना ढकें बल्कि खुला रखें। सुनिश्चित करें कि आप कुछ समय बाद मलहम को पानी से ना धोएं। यदि आवश्यक हो तो आप अपने डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। Burnol cream के लिए त्वरित सुझाव। इस दवा का अधिकतम लाभ उठाने के लिए अपने डॉक्टर के निर्देशों का ध्यानपूर्वक पालन करें। अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आप कोई अन्य मलहम या क्रीम ले रहे हैं, क्योंकि वे इस दवा से प्रभावित या प्रभावित हो सकते हैं। अगर आपको इस क्रीम या इसके किसी घटक से एलर्जी है तो इसके इस्तेमाल से बचें। उपयोग करने से पहले लेबल को ध्यान से पढ़ें और अनुशंसित मात्रा में क्रीम से अधिक ना हो।
यदि आप इस दवा के उपयोग के कारण किसी भी दुष्प्रभाव या एलर्जी का अनुभव करते हैं तो हमेशा अपने चिकित्सक से संपर्क करें। Burnol cream के दुष्प्रभाव। दोस्तों, यह क्रीम आमतौर पर सुरक्षित होती है और डॉक्टर की सिफारिश के अनुसार लेने पर इसका कोई दुष्प्रभाव नहीं होता है। हालांकि यह कभी-कभी आवेदन की जगह पर जलन जलन और परेशानी का कारण बन सकता है। यदि आपको किसी प्रकार की एलर्जी का अनुभव होता है या आपकी स्थिति में सुधार नहीं होता है तो अपने डॉक्टर से बात करें। भंडारण और जानकारी। दोस्तों, उपयोग करने से पहले लेबल को ध्यान से पढ़ें, बच्चों की पहुंच से दूर रखें, सीधे धूप से दूर ठंडी सूखी जगह पर स्टोर करें। यह केवल बाहरी उपयोग के लिए अनुशंसित है। 25 डिग्री सेल्सियस से नीचे स्टोर करें, ठंडा नहीं करते। और दोस्तों, जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे नेक्स्ट आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।